दो शहरी शेर रास्ता भूल गए। अंधेरा बढ़ रहा था, अतः मजबूरन उन्हें एक सराय में रुकना पड़ा। आधी रात को एकाएक उनकी नींद उचट गई। उन्होंने पास के कमरे से आती हुई एक आवाज को सुना।
कल सुबह एक हंडे में पानी खौला देना, मैं उन दोनों बच्चों का वध करना चाहता हूँ।
दोनों शेरों का खून जम गया। वे बुदबुदाए।
हे भगवान, इस सराय का मालिक तो हत्यारा है।
तुरंत उन्होंने वहां से भाग जाने का निश्चय किया। कमरे की खिड़की से वे बाहर कूद गए, पर बाहर पहुंचकर उन्होंने पाया कि बाहर दरवाजे पर ताला लगा हुआ है। अंत में उन्होंने सुअरों के बाड़े में छिपने का निर्णय किया। रात भर उन्होंने जागते हुए बिताई। सुबह सराय का मालिक सुअरों के बाड़े में आया, बड़ा सा छुरा तेज किया और पुकारा।
आ जाओ मेरे प्यारे बच्चों, तुम्हारा आखिरी वक्त आ पहुंचा है।
दोनों शेर भय से कांपते हुए सराय के मालिक के पैरों पर गिर पड़े और गिड़गिड़ाने लगे। सराय का मालिक यह देखकर चकित रह गया। फिर पूछा।
बात क्या है? हमने रात में आपको किसी से कहते हुए सुना था कि सुबह आप हमें मौत के घाट उतारने वाले हैं।
शेरों ने जवाब दिया। सराय का मालिक यह सुनकर हंसा।
बेवकूफ शेरों, मैं तुम लोगों के बारे में नहीं कह रहा था। मैंने तो दो नन्हे सुअरों के बारे में कहा था जिन्हें मैं इसी तरह पुकारता हूँ।
तो दोस्तों, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि पूरी बात जाने बिना दूसरों की बातों पर कभी कान नहीं देने चाहिए।